जोधपुर में लॉकडाउन को लेकर जारी नई गाइडलाइन के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में दुकानें खोली गई। सरकार के इस आदेश को लेकर स्थानीय लोगों ने बताया कि सरकार का यह फैसला अच्छा है, इससे आमजन को तो राहत मिलेगी ही, साथ में लोगों को जरूरी काम करने का भी मौका मिलेगा।
पूरे प्रदेश में नई व्यवस्था लागू हो रही है लॉकडाउन को लेकर। कुछ दुकानें खोली जाएगी, ग्रामीण क्षेत्र की दुकानें खुलेगी, शहर क्षेत्र से बाहर की दुकानें खुलेगी और साथ ही जो मॉल और बड़े बड़े जो शॉपिंग सेंटर है वो सब बंद रहेंगे। अभी कुछ नागरिक हमारे साथ है, उनसे बात करेंगे। जो कल से नया लॉकडाउन का नियम लागू हो रहा है, जो गाइडलाइन सरकार ने जारी करके दुकान खोलने का फैसला लिया है, वो कैसा है, सराहनीय है या उनकी सोच में क्या है? कल से दुकानें खुल रही है नई गाइडलाइन के साथ, बताइए किस तरह का यह ये फैसला है और आपको कैसा लगता है?
ये सरकार का बहुत ही सराहनीय कदम है कि जिस प्रकार से पूरा देश आज इस महामारी से जूझ रहा है, उसके साथ साथ बाजारों में रौनक पूरी खत्म हो रखी है। बहुत से ऐसे परिवार है जिनका पालन पोषण भी नहीं हो रहा है। सरकार की गाइडलाइन के मुताबिक अगर कोई भी जिस जगह पे ये दुकानें खोलने का जो नियम लागू कर रहे हैं तो वहाँ पे दुकानदार को सैनिटाइजर का समय टू समय इस्तेमाल करना, मास्क है, सिर में कैप है और पैसे लेन देन में भी उसको सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना चाहिए और खरीदार को भी ज़रूरत के हिसाब से, ताकि आम आदमी को किसी प्रकार की परेशानी न हो। और हम आशा करते हैं कि धीरे धीरे इस कोरोना को हम बिल्कुल खत्म करके रहेंगे। Rajasthan ने संकल्प लिया है कि Rajasthan मुक्त कोरोना, इसको लेकर हम भी आम जनता को भी जागरूक करते हैं, बेवजह घरों से बाहर ना निकले और जरूरत के से ज्यादा सामान भी ना खरीदे और जितना हो सके सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें, मास्क का इस्तेमाल करें, बेवजह लोगों से डिस्टेंस रखें, सरकार की गाइडलाइन का पूर्णतः इस्तेमाल करें। अगर उसके उपरांत भी अगर कोई दुकानदार या कोई व्यक्ति दुकानदारी में लापरवाही करता है तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी, प्रधानमंत्री जी से निवेदन करता हूं कि उस दुकानदार के खिलाफ आप कानूनन कड़ी कार्रवाई करें ताकि उससे आम जनता जागरूक हो। और अब समय ऐसी परिस्थिति है, हम सबको बिल्कुल जागरूक रह के इस देश के हर नागरिक, एक जिम्मेदार नागरिक के नाते हम लोगों को सोशल डिस्टेंस का भी ध्यान रखना है, प्लस सैनिटाइजर का भी समय समय पर इस्तेमाल करना है और घर में जाने के पश्चात अपने हाथों को बार बार अच्छी तरह से साबुन से वॉश करना है, धोना है। मैं आम जनता से भी एक अपील करना चाहूंगा, हमारी सुरक्षा ही हमारा इलाज है और हम जितना हमारी सुरक्षा से इस देश में जो कोरोना महामारी से लड़ रहे हैं तो निश्चित ही हम 100% जीत हासिल करेंगे।
हाँ, आप बताइए किस तरह का ये जो नया लॉकडाउन नए नियम के साथ खुलने जा रहा है, कुछ जो नियम बनाए हैं सरकार उसको पालन करते हुए कोई दुकान खोल सकते हैं और उनको लागू करने में आपको क्या लगता है, अच्छा है या क्या फैसला कैसा लगा?
फायदा जरूरी है, अच्छा है, फैसला सरकार का बहुत बढ़िया है। इससे क्या है कि लोगों में डिस्टेंस रहेगा और ग्रामीण क्षेत्रों में जो सरकार ने फैसला किया है, इससे क्या है कि जो किसानों को राहत मिलेगी, जैसे खाद बीज नहीं मिल पाना और जो सामान की दुकानों पे नहीं पहुंच पा रहा है किसानों के पास, खाना वगैरह हर चीज़ राशन वगैरह की नीड वगैरह सब पूरी होगी वहाँ पे।
कोरोना महामारी को लेकर।